गाजियाबाद में BJP पार्षद ने सोमवार रात को रोड पर कार खड़ी करके बोनट पर केक रख के अपना बर्थडे सेलिब्रेट किया। इस दौरान एक व्यक्ति ने पिस्टल से हवाई फायरिंग की। बता दें, किसी ने इसका वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया, जिसके बाद ghaziabad police हरकत में आई। वीडियो का संज्ञान लेते हुए केस दर्ज किया गया। करीब सवा मिनट के इस वीडियो में सफेद रंग की कार रोड पर खड़ी हुई दिखाई दे रही है। कार के बोनट पर तीन केक रखे हैं, उन्हें काटा जा रहा है। इस दौरान नीली शर्ट पहने युवक कमर में बंधी पिस्टल निकालता है, उसके बाद हवाई फायरिंग करने लगता है। वहीं साथ में खड़े दोस्त उससे कहते हैं, जरा संभल कर, साइड में दीवार है। वीडियो में आप देख सकते हैं कार के बोनट पर तीन केक रखे गए, उन्हें बारी बारी से काटा गया। बताया जा रहा है कि बीते दिन साहिबाबाद गांव के BJP पार्षद हिमांशु चौधरी का बर्थडे था, जिसके उपलक्ष्य में स्ट्रीट पार्टी आयोजित की गई। इस वीडियो को हिमांशु चौधरी ने फेसबुक पर लाइव किया था। हालांकि पुलिस के संज्ञान में मामला आने के बाद BJP पार्षद ने अपने फेसबुक से यह वीडियो डिलीट कर दी।
आज सुबह से एक वीडियो वायरल हो रहा है जो बर्थडे पार्टी में हर्ष फायर का है। इस संबंध में थोड़ी सी जांच पड़ताल की गई तो ये बर्थडे सेलिब्रेशन जो है वो थाना लिंक रोड क्षेत्र के साहिबाबाद गांव का है। तो इस संबंध में मुकदमा पंजीकृत किया जा रहा है पुलिस की तरफ से और अग्रिम वैधानिक कार्रवाई की जाएगी।
वहीं साहिबाबाद एसीपी पूर्णम मिश्रा ने बताया, आज एक वीडियो वायरल हो रहा है जो बर्थडे पार्टी में harsh firing का है। इस संबंध में जांच पड़ताल की गई तो ये बर्थडे सेलिब्रेशन लिंक रोड पर थाना क्षेत्र के साहिबाबाद गांव का है। पुलिस की तरफ से मुकदमा दर्ज कर लिया गया है, आवश्यक कार्रवाई की जा रही है। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए inkhabar के साथ।